जैसे ही आप किसी थर्ड पार्टी व्हाट्सएप में login होते हो, वहाँ पे आपके नंबर पे you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आ जाती है। तो आप लोग इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, और आज मैं आपको बताऊंगा कि जो नंबर पे आपको ये समस्या आ रही है उसी नंबर से आप लोग व्हाट्सएप जीबी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही जो पुराने व्यूवर्स हैं जो पहले ये वाली ट्रिक आजमा चुके हैं, तो उसके बारे में यहाँ पे किसी किसी के फ़ोन में कुडंट लिंक डिवाइस ये वाली समस्या आ रही है, तो किसी के फ़ोन में यहाँ पे लोडिंग your chats वाली समस्या आ रही है। तो इन सभी का सॉल्यूशन आज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज़ यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन यहाँ से चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो चैनल सब्सक्राइब करने के बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग उसी नंबर से व्हाट्सअप जीबी का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं जिस नंबर पे you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आ रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपके पास दो व्हाट्सअप होना चाहिए। कौन सा व्हाट्सअप? एक ऑफिशियल व्हाट्सअप जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी और वो दूसरा व्हाट्सअप जो आप अपने फ़ोन में यूज़ करना चाहते हो। तो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे व्हाट्सअप जीबी दिखा रहा हूँ। तो आप लोगों के पास कोई सा भी व्हाट्सअप होगा तो आप लोग वहाँ पे login कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करनी है, ऑफिशियल व्हाट्सअप को डाउनलोड करना है जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ से सिंपल व्हाट्सअप को डाउनलोड करेंगे और यहाँ पे व्हाट्सअप लिखेंगे, आ जाएगी व्हाट्सअप मैसेंजर। तो आपको व्हाट्सअप मैसेंजर को डाउनलोड करेंगे। अब यदि आप लोग ये कहते हो कि भाई मुझे तो व्हाट्सअप जीबी का इस्तेमाल करना था, फिर मैं व्हाट्सअप मैसेंजर का डाउनलोड क्यों करूँ,
रुको जरा, सबर करो।
तो दोस्तों आप लोग थोड़ा सा वेट करो। आप लोग डाउनलोड तो करोगे व्हाट्सअप मैसेंजर को, लेकिन आप लोग अपने फ़ोन में व्हाट्सअप जीबी का इस्तेमाल कर पाएंगे। कैसे करेंगे चलिए उससे मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करनी है, व्हाट्सएप मैसेंजर को डाउनलोड करनी है, इसे ओपन करनी है और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर से साइन अप होना है। अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पे login कर लेंगे। आप लोगों को पता होगा कि login कैसे करते हैं। मोबाइल नंबर डालेंगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी डालेंगे, अकाउंट login हो जाएगा। वो सिंपल व्हाट्सएप में, ऑफिशियल व्हाट्सएप में। अब ऑफिशियल व्हाट्सएप में login होने के बाद आपको देखिए, आप जिस व्हाट्सएप पे अपना अकाउंट को फिर से login करना चाहते हो, जिस पे आपको you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आ रही है, तो आपको उस व्हाट्सएप को ओपन करना है, यानी कि व्हाट्सएप जीबी को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखिए सिंपल ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आप लोग इस पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर मिलेगा थ्री डॉट, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे मोबाइल नंबर डालने के लिए कहा जाता है। तो आप लोग यहाँ पे गलती से भी अपना मोबाइल नंबर नहीं डालना, क्योंकि यहाँ पे नंबर डालते हो तो आपको वहाँ पे यूनिट वाली समस्या आ जाएगी। इसलिए मोबाइल नंबर ना डाल के आपको जो ऊपर मिलेगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा लिंक एज कंपेनियन डिवाइस, तो आप लोग इस पर क्लिक करना। और यदि आपको ये वाला ऑप्शन यहाँ पे ना मिले तो आप लोग क्या करना, सबसे पहले अपने व्हाट्सअप जीबी को या जो भी व्हाट्सअप का इस्तेमाल कर रहे हैं उसे अपडेट कर लेना। अपडेट कैसे करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे आपको अपडेट लिंक मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्यूआर यहाँ पे आएगा और इसी क्यूआर की वजह से आप लोग यहाँ पे व्हाट्सअप जीबी का इस्तेमाल कर पाओगे। अब आगे बताने से पहले मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताना चाहूँगा जो सभी लोगों को प्रॉब्लम आती है। तो जब आप लोग इस क्यूआर को स्कैन करेंगे, जहां से मैं आपको बताऊंगा स्कैन करने के लिए, तो वहां पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आता है कभी कभी कुडंट लिंक डिवाइस। तो इसका मतलब क्या होता है और इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे ये जो क्यूआर आता है वो हर चार से पाँच सेकंड के अंदर चेंज होता है, यानी कि आप लोग यहाँ पे जब इसको स्कैन करते हो तो चार से पाँच सेकंड के अंदर ही आपको स्कैन करना होता है और यदि बाद में स्कैन करते हो तो यहाँ से ये स्कैन नहीं होगा। इसीलिए आपको समझ जाना होगा कि जो आप लोग यहाँ पे ये स्कैन करोगे वो चार से पाँच सेकंड के बीच में स्कैन होना चाहिए। अब चलिए मैं आपको इसके स्कैन करता हूँ और स्कैन करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, सबसे पहले आपके पास एक दूसरा फोन होना चाहिए और उस फोन से इस क्यूआर का एक फोटो क्लिक करेंगे। क्यूआर का फोटो क्लिक करने के बाद तुरंत ही अपने WhatsApp को ओपन करेंगे, WhatsApp मैसेंजर को, और ऊपर मिलेगा थ्री डॉट, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे मिलेगा लिंक्ड डिवाइस का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से लिंक के डिवाइस पे क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से कैमरा ओपन होगा और कैमरा ओपन होने के बाद आपको क्यूआर को स्कैन कर लेना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको कुडंट लिंक डिवाइस का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है तो आपको फटाक से करना होगा, नहीं फिर से करना होगा और क्यूआर को तुरंत फोटो क्लिक करके यहाँ से स्कैन करना होगा। यहाँ पे देखेंगे सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है और यहाँ से मैं आपको अपना WhatsApp GB को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए लोडिंग योर चैट्स आ रहा है। अब देखिए बहुत लोगों के फोन में समस्या क्या आती है कि यहाँ पे लोडिंग योर चैट्स आ रही है। अब जैसे कि देखेंगे कि मेरे फोन में भी यहाँ पे लोडिंग योर चैट्स का ऑप्शन आ गया, तो मैं इसे कैसे ठीक करूंगा आप लोग गौर से देखना। देखिए जब आपके यहाँ पे WhatsApp में ये वाली समस्या आए तो आपको क्या करना है, ना ही आपको बैक होना है, ना ही आपको बीच से मिनिमाइज होना, आपको कुछ नहीं करना। बैक करेंगे तो होगा ही नहीं। तो आपको करना है क्या है, आपको बैकग्राउंड से WhatsApp GB को रिमूव करना है। रिमूव कैसे करेंगे, देखिए सभी के फोन में कुछ ये वाला ऑप्शन होता है, जो बटन होता है कि ये वाला, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से WhatsApp GB को बैकग्राउंड से रिमूव कर देंगे। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, ये रहा WhatsApp GB और मैं इसे यहाँ से बैकग्राउंड से रिमूव करता हूँ। रिमूव करने के बाद आपको देखिए इसे ओपन करना है और जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे सारा चैट सारा वापस देखिए आ चुका है, आया ना आप सभी आपके सामने। यानी कि आपने आपको क्या करना है कि आपको जब ये वाली समस्या आई लोडिंग योर चैट्स, तो आपको बैकग्राउंड से सिंपल इसे हटा देना है और जैसे हटा के इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए हंड्रेड परसेंट ओपन हो गया। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ से जब आप लोग स्टेटस लगाते हो तो यहाँ पे आपको स्टेटस नॉट अवेलेबल वाली समस्या आती है, तो आप लोग इसे कैसे ठीक कर सकते हो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूँ कि वीडियो रियल है, वीडियो कहीं एडिटेड नहीं है। यहाँ से देखिए मैं अपना WhatsApp को ओपन करता हूँ, मैं आपको अपना नंबर दिखा रहा हूँ, लेकिन बस आप लोग कॉल मत करना, आप लोग बहुत कॉल करते हो। यहाँ पे देखिए मैं आपको अपना नंबर दिखाता हूँ, सेटिंग में आता हूँ और यहाँ पे यहाँ से मैं प्रोफाइल को ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखिए कौन सा नंबर है, nine one five three zero five nine five seven one, और वही नंबर यहाँ पे WhatsApp GB में होगा। मैं इसे ओपन करता हूँ, थ्री डॉट में जाता हूँ, सेटिंग में आता हूँ और यहाँ से प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखेंगे वही नंबर है। यानी कि क्या हो रहा है कि आप लोग इस WhatsApp को इस WhatsApp से लिंक कर दिए हो। और बहुत लोग पूछते हैं कि क्या मेरा नंबर बैन हो जाएगा, तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि आपने जो अपना अकाउंट बनाया है वो ऑफिशियल WhatsApp में बनाया है, इसलिए आपका नंबर यहाँ से बैन नहीं होगा। अब चलिए एक और प्रॉब्लम सभी को आ रही है, क्या आ रही है कि जब आप लोग यहाँ से स्टेटस लगाते हो तो आपको यहाँ पे स्टेटस नॉट अवेलेबल वाली समस्या आती है, तो आप लोग इसे कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, adding your status is not available on this device, use your primary phone to add your status. इसका मतलब होता है कि देखिए ये जो अकाउंट बना है वो लिंक अकाउंट है, यानी कि आपने किसी दूसरे WhatsApp से इस WhatsApp को लिंक किया हुआ है, इसीलिए यहाँ पे आपको स्टेटस डालने का ऑप्शन नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, आप लोग यहाँ से वीडियो डाल सकते हो, वीडियो में स्टेटस डाल सकते हो।
वीडियो में स्टेटस डालने के लिए आप लोग क्या करना, इस कैंची वाले बटन पे क्लिक करना। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके फ़ोन की गैलरी यहाँ से ओपन हो जाएगी। लेकिन जब आप लोग यहाँ से ओपन करोगे तो आपकी गैलरी में सिर्फ यहाँ से वीडियो दिखेगी, फोटो नहीं दिखेगी। आपके फ़ोन में जितनी भी फोटो होगी यहाँ से फोटो नहीं आएगी, बल्कि हाँ वीडियो आ जाएगी और वीडियो को आप लोग यहाँ से स्टेटस में लगा सकते हो। जैसे कि देखेंगे यहाँ से वीडियो सक्सेसफुल स्टेटस में लग जा रही है। लेकिन यदि आपको फोटो लगानी है, यदि आपको कोई फोटो लगाना है या कुछ लिख के स्टेटस लगाना है तो वो आप लोग यहाँ से नहीं लगा पाओगे। उसे लगाने के लिए आपको क्या करनी होगी, आपको official WhatsApp को यहाँ से ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखेंगे, मैं आता हूँ यहाँ से official WhatsApp को ओपन करने के अपडेट्स में और यहाँ देखिए माई स्टेटस है, मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से आप लोग कोई भी फोटो यहाँ से स्टेटस लगा सकते हो। जैसे कि देखेंगे मैं सिंपल एक ये वाला फोटो यहाँ पे स्टेटस लगाता हूँ तो ये यहाँ पे लग जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे ये मैंने ये दोनों लगाया हुआ था, एक सेकंड में ओपन करके यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए वीडियो तो मैंने लगाया था, वीडियो यहाँ पे चल चुकी है, लेकिन यहाँ से देखिए फोटो भी आ चुकी है। यानी कि इसका मतलब क्या हो रहा है कि आप लोग व्हाट्सअप जीबी से सिर्फ वीडियो को स्टेटस लगा सकते हो, फोटो को और यहाँ से टेक्स्ट को स्टेटस नहीं लगा पाएंगे। फोटो को या टेक्स्ट को स्टेटस लगाने के लिए आपको नॉर्मल WhatsApp को ओपन करना है और यहाँ से उसे स्टेटस में लगाना है। यहाँ से लगाओगे वो व्हाट्सअप जीबी में चल जाएगा और व्हाट्सअप जीबी में लगाओगे वो यहाँ पे आ जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप लोग कहीं से भी लगा सकते हो। अब एक और समस्या बहुत लोगों के मन में आती है, डाउट आता है कि भाई जब मेरा व्हाट्सअप जीबी यहाँ से login हो चुका है तो मैं क्या official WhatsApp को डिलीट कर दूँ, यहाँ से मतलब इसे अनइंस्टॉल कर दूँ। तो आप लोग देखो, यदि आप लोग इसे अनइंस्टॉल करते हो तो हो सकता है कि आप लोग यहाँ से लॉग आउट हो जाए, तो आपको फिर से login करने के लिए कहा जाएगा और फिर से login करने के लिए आपको अपने official WhatsApp से इस क्यूआर कोड को स्कैन करना होता है, फिर आप लोग उसे स्कैन नहीं कर पाओगे। तो आपको इसे डिलीट नहीं करना, आपको इसे ऐसे ही रहने देना है। और यदि आप लोग इसे डिलीट कर देते हो तो आप लोग कोई फोटो यदि स्टेटस में लगाना भी चाहते हो तो यहाँ से फोटो नहीं लगा पाओगे, इसलिए आपको थोड़ा सा सतर्क होना है और यहाँ पे इसे डिलीट नहीं करना है।